इस वीडियो में मैंने नंबर सिस्टम जो टॉपिक है ना, उसको डिस्कस करा है। करा क्या है, जितने भी competitive exam में क्वेश्चन आए इतने डिफरेंट डिफरेंट कोशिश करी है कि मैंने ज़्यादा ना लेके ट्वेंटी क्वेश्चन जो बार बार रिपीट होते हैं उन ट्वेंटी क्वेश्चंस को डिस्कस किया। पर्पज क्या है पता है वीडियो कि, कि कोई टिप्स और ट्रिक्स अगर मेरे पास है वो शेयर करना। पहले में डिविजिबिलिटी टेस्ट पे बहुत क्वेश्चन आते हैं, उनको डील करा है, दस क्वेश्चन करीब करीब डिविजिबिलिटी टेस्ट पे लिए हैं। फिर रिमाइंडर निकालने पे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस लिए हैं। इन दोनों टॉपिक को मैंने डिटेल में डिस्कस किया। चलिए क्वेश्चन वन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन से शुरुआत करते हैं। देखिए पर्पज है, कंसेप्ट बताता हूँ। देखिए क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन कह रहा है कि the number is divisible by. अगर आपको पहले ट्रिक बताता हूँ, ट्रिक ये है, अगर उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि ए की पावर एन और बी की पावर एन ये हमेशा डिविजिबल होगा किससे, दो नंबर से, ए प्लस बी से और ए माइनस बी से, पक्का होगा। आप एग्री करोगे? आप बोलो सर कैसे? देखिए आइडेंटिटी आपने पढ़ रखी हो ना कि A square minus B square क्या होता है, वो होता है एक बार ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो उसी से ये रिजल्ट आया है। तो ये जो चीज है ना वो क्या हो जाएगी, ए प्लस बी का मतलब है 97 में 14 ऐड करेंगे और 97 में 14 ऐड करेंगे तो ये आ गया nine four one ten one one आ गया, राइट। और 97 में मैं 14 माइनस करूंगा तो 83 आ गया। और आप एग्री कर रहे होगे ये जो ट्रिपल वन है इसको मैं थ्री से डिवाइड करूंगा तो क्या हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन टू बचा, यानी कि थर्टी सेवन आ गया। तो इसके इसके नीचे जो है ना, इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करके आपको बताऊं तो ये बन रहा है 83, जिससे डिविजिबल होगा और 37 से भी होगा। तो अगर आप देखो तो इसमें सी ऑप्शन जो है ना वो बिल्कुल फिट बैठ रहा है, एग्री। तो यहाँ पे जो ट्रिक थी ना वो ये वाली थी, अगर आपको ये ध्यान है तो मेरे हिसाब से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, डिविजिबिलिटी से रिलेटेड है ये भी क्वेश्चन। क्या कह रहे थे, नंबर इज डिविजिबल बाय। अब देखिए इसमें भी ट्रिक की बात करता हूं, इसमें ट्रिक क्या है, इसमें ट्रिक ये है कि ए की पावर एन, यहाँ प्लस का साइन है, बी की पावर एन है ना, ये डिविजिबल होगा, किससे डिविजिबल होगा, ये ए प्लस बी से डिविजिबल होगा। कब होगा, जब एन है ना वो पावर है ओड होगी। आप बोलोगे सर समझे नहीं समझाइए, देखो मैं बताता हूँ, ए की पावर थ्री है प्लस में बी की पावर थ्री है, ये एक आइडेंटिटी होती है ना, ये किसके बराबर होती है, ए प्लस बी होता है, और यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस में ए बी प्लस में बी स्क्वायर होता है ना। तो ये ए प्लस बी पक्का इसको डिवाइड करेगी, ये तो आप एग्री कर रहे हो। कब, जब पावर ओड हो, तो यहाँ तो ओड पावर ही है तो बात बन गया। तो ये किससे डिविजिबल होगा, इन दोनों को ऐड कर लेते हैं, ए हमारा यहाँ पे 41 है, बी हमारा 43 है, तो इन दोनों को मैंने ऐड करा तो कितना आया, 84 आया। और ये नंबर को मैं लिख सकता हूं 84 टाइम्स के, तो 84 से तो पक्का डिविजिबल है। इस केस में जो आंसर हो जाएगा ना वो बी हो जाएगा।
तो यहाँ पे ट्रिक कौन सी है? ये ट्रिक यहाँ पे आपको आई होप एग्री करोगे कि a plus B N B की पावर है ना, ये डिविजिबल होगा किससे? A plus B से कब होगा? जब एन ओड नंबर है। करेक्ट? नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। वेल, देखिए ये बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है। सिंपल क्वेश्चन है क्लास में मैंने पूछा तो भी कर लिया था। ये कहते हैं किससे डिविजिबल है? सबसे कम पावर देखो फोर की पावर सिक्सटी वन है ना इस पावर को बाहर कॉमन ले लो। यहाँ से वन बचेगा बिल्कुल ठीक है। यहाँ से बचेगा फोर की पावर वन यहाँ से बचेगा फोर की पावर टू और यहाँ से बचेगा फोर की पावर थ्री। अब बोलो सर ये क्यों बच रहा है? देखिए 64 को मैं लिख सकता हूँ फोर की पावर 61 और फोर की पावर थ्री। अब 61 अगर बाहर कॉमन आ जाता तो ये बच तो इसको अगर मैं फर्दर सिंप्लीफाई करता हूँ तो ये बन जाएगा वन प्लस में फोर प्लस में सिक्सटीन और यहाँ पे 64 बना। इसको करते हैं तो 85 आया। एग्री? 85 आप एग्री कर रहे हो किससे? 17 को, यानी कि 85 को मैं लिख सकता हूँ 17 इंटू फाइव। तो अगर कोई आपसे पूछे कि ये नंबर किससे डिविजिबल है तो हमारा जो ऑप्शन डी है ना, वो बिल्कुल इसको सूट कर रहा है, यानी कि 17 से डिविजिबल है। बात बनी? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। वेल, अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं क्या कह रहे हैं। कहते हैं ये नंबर किससे डिविजिबल है? अब इसमें अलग अप्रोच लग रहा है, दोनों का बेस अगर मैं थ्री बना दूँ तो बन सकता है, यानी कि ये जो 27 है ना, इसको मैं थ्री की पावर थ्री लिख लेता हूँ और होल पावर फाइव लिख लिया, प्लस में थ्री की पावर थर्टीन ले लिया, ठीक है। तो ये थ्री की पावर फिफ्टीन बन गया और ये थ्री की पावर थर्टीन है। इन दोनों में से पावर थ्री की पावर थर्टीन है, कॉमन आ गया, बिल्कुल ठीक है। थ्री की पावर टू बचेगा या वन बचेगा? थ्री की पावर टू होता है नाइन, तो नाइन प्लस में वन करोगे तो एक चीज मेरे पकड़ में आ गई, यहाँ पे टेन आ रहा है। हमसे पूछ रहा था किस नंबर से डिविजिबल है, तो साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ पे ये जो नंबर है ना वो टेन है। करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। वेल फिफ्थ क्वेश्चन, ये आर्यभट्ट गणित चैलेंज में भी आया था, काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। कहते हैं divisible by smallest odd composite, smallest को, ओड को और कंपोजिट नंबर, तीन चीजें। वैसे तो स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर है ना, अगर आपको पता होगा, लेकिन वो फोर होता है, लेकिन फोर तो इवन है, तो इसके आगे चलते हैं। इसके बाद कंपोजिट नंबर सिक्स आता है, फिर एट आता है, फिर नाइन है। ये तीनों के तीनों इवन है। ये पहला ओड नंबर आता है, तो मुझे ये पकड़ में आ गया कि ये नाइन से डिविजिबल है। अगर ये नाइन से डिविजिबल है तो मेरा मानना है बहुत इजी हो जाएगा क्वेश्चन। देखिए कैसे हो जाता है, बताता हूँ।
इस क्वेश्चन में आपको नाइन का डिविजिबिलिटी टेस्ट लगाते हैं। क्या डिविजिबिलिटी टेस्ट है नाइन का? सम ऑफ़ डिजिट अगर नाइन होता है तो पक्का डिविजन। देखिए, यहाँ पे अगर आप नाइन तो नाइन से जाएगा, ये शॉर्टकट ट्रिक है। दो जिन डिजिट का सम नाइन हो रहा है ना, उनको मैं स्ट्राइक ऑफ़ करता जाता हूँ। देखिए टू प्लस में सेवन नाइन हो रहा है, काट दो। फिर आप देखो सिक्स प्लस में थ्री नाइन हो रहा है, काट दीजिए। फिर आप देखोगे टू यहाँ पे आ रहा है और थ्री यहाँ पे आ रहा है, थ्री और थ्री थ्री सिक्स, यानी कि इनका भी सम अगर मैं करूँ तो नाइन हो रहा है। लास्ट में p प्लस में फाइव बचा, अगर p की वैल्यू फोर हो जाए तो नाइन बन सकता है। हमसे पूछा है कि what is the value of p। अगर आपका आंसर ए फॉर एप्पल है ना, बिल्कुल सही है। गुड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। वेल, इस क्वेश्चन में भी डिविजिबिलिटी की बात कर रहे हैं, लेकिन ये फैक्टर की बात हो रही है। कहता भाई डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर निकालिए। डिस्टिंक्ट प्राइम फैक्टर निकालते हैं तो इसका मतलब इनको मल्टीप्लाई करने पे उतना आना चाहिए। पहले तो वंस प्लेस डिजिट है ना, यूनिट प्लेस डिजिट को मल्टीप्लाई करके देखते हैं। मैं आ, अगर इसको देखूँ वन सेवन सेवन, यानी कि वन सेवन सेवन को मल्टीप्लाई करूँगा तो फोर्टी नाइन, तो लास्ट में नाइन आ रहा है, लेकिन लास्ट में वन आना चाहिए, तो ये वाला तो होगा ही नहीं। अब इस केस में लास्ट में वन आ रहा है, बिल्कुल है। इस केस में भी लास्ट में नाइन आ रहा है। कैसे नाइन आ रहा है देखिए, नाइन सेवन थ्री को करोगे, इस वाले में नाइन सेवन और थ्री को करा तो ये ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन को करा तो लास्ट में यहाँ पे भी नाइन आ रहा है, तो ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। अब ये मेरे पास दो ऑप्शन में ट्राई करना है। अब देखोगे थर्टी सेवन तो दोनों जगह सेम है, तो थर्टी सेवन से तो डिवाइड करने की देखने की जरूरत नहीं है। एक ट्वेंटी थ्री से करके देख लो, आइडिया लग जाएगा। ट्वेंटी थ्री से नहीं है तो ऑब्वियसली ए ऑप्शन हो जाएगा। तो इस केस में ये जो नंबर है इसको मैं ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करके देख लेता हूं, पता लग जाएगा। ट्वेंटी थ्री वन जा और यहाँ पे बचा थ्री, फिर ट्वेंटी थ्री वन जा और यहाँ पे बचेगा टेन, एट आया, फिर ट्वेंटी थ्री फोर जा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन बचा और ये नाइन्टी टू आया, तो यहाँ पे आ गया सिक्सटीन। अगर आप नोट करो ये वन आ गया, तो ये तो देखो सेवन से जा रहा है, सेवन थ्री जा, तो आपको जीरो रिमाइंडर आ रहा है। ट्वेंटी थ्री से डिविजिबल है तो डेफिनेटली हमारा जो आंसर है ना वो डी होगा। बात बनी। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। वेल क्वेश्चन सेवन में क्या कह रहे हैं, what is the number of prime factor of, ये बहुत बार आता है सीडीएस में, तीन बार तो मैंने देख लिया है। नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर निकालने हैं ना, तो सिंपल सी बात है, इस नंबर को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, three zero three prime factor से कर लेते हैं, टेन हो गया। और ये भी फर्दर आप एग्री करोगे इस तरह से लिख सकते हैं क्या, one zero zero one into three और टेन को लिख सकते हैं टू इंटू फाइव, करेक्ट।
और ये हमेशा याद रखना कि ये वन ज़ीरो ज़ीरो वन है ना, यानी कि इसको प्राइम फैक्टर से अगर मैं करूँगा, ये सेवन से करके देखते हैं। सेवन वन जा सेवन थ्री, सेवन फोर जा ट्वेंटी वन और यहाँ पे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन आ गया। ठीक है, देखिए इलेवन से जा रहा है, अब इलेवन से कर लेते हैं। इलेवन वन जा थर्टीन, तो ये नंबर तीन प्राइम फैक्टर का प्रोडक्ट है। यहाँ पे लिख दूँ seven into eleven into thirteen, यहाँ पे आ गया थ्री, यहाँ पे आ गया टू और फाइव ऑलरेडी। हमसे पूछा था what is the number of prime factor, prime factor क्या होने चाहिए। देखिए सारे के सारे सारे प्राइम है ना, one two three four five six. अगर आपका भी आंसर सिक्स है ना तो बिल्कुल ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करके देख लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई how many divisor of 360, correct. ये शॉर्टकट आपको पता होगा, शॉर्टकट क्या है, ट्रिक बताता हूं, ये ट्रिक बहुत बार काम भी आती है। ट्रिक ये है कि इसके प्राइम फैक्टर कर लेते हैं। पहले टू से डिवाइड किया, टू वन जा और टू एट जा एटी आया, फिर टू से डिवाइड किया नाइन्टी आया, फिर टू से डिवाइड किया फोर्टी फाइव आया। अभी टू से जा नहीं रहा, थ्री से जा रहा है, थ्री से करा फिफ्टीन आया, फिर थ्री से करा फाइव आया, फिर फाइव से करा वन आया, राइट। टू यहां पे आया है थ्री पावर, थ्री की पावर टू और फाइव की पावर वन। ट्रिक अगर किसी को पता है वो ये है कि नंबर ऑफ डिवाइजर जो है ना, नंबर ऑफ डिवाइजर या नंबर ऑफ फैक्टर एक ही बात होती है, वो इनकी पावर में वन ऐड करते जाओ। ये लीजिए वन ऐड कर दिया और मल्टीप्लाई करते जाओ। अब ये टू पावर है ना, टू में वन ऐड कर दिया और ये वन पावर है ना, यहाँ वन ऐड कर दिया, तो ये बन जाएगा three plus four into three into two, four three ज़ा ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर। अगर आपका आंसर सी है बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नाइन करते हैं, क्या कह रहा है, कहता है D N denote the number of positive divisor of a positive integer, right, then which of the following are correct. पहला वाला चेक करते हैं। देखिए डी फाइव जो है ना, तो फाइव को तो I think five into one लिख सकते हैं ना, तो यहाँ पे इसके दो ही फैक्टर होंगे, करेक्ट। इलेवन को अगर आप देखो तो इलेवन को क्या लिख सकते हो, इलेवन इंटू वन, इलेवन की पावर वन हुई तो इसके भी दो होंगे, तो ये तो ट्रू है, करेक्ट। इसका देख लेते हैं, तो यहाँ पे अभी चेक करा ना, टू इंटू टू, तो लेफ्ट हैंड साइड में तो आया फोर पावर। यहाँ देखते हैं फिफ्टी फाइव के अगर फैक्टर करूंगा मैं तो फाइव की पावर वन और इलेवन की पावर वन और वन प्लस में वन यहाँ से टू आया और वन प्लस में वन, यानी कि ये नंबर ऑफ फैक्टर निकालने का, डिवाइजर निकालने का शॉर्टकट तरीका है, ठीक है। तो इसमें भी आंसर कितना आ गया, फोर आ गया, तो ये भी करेक्ट आंसर है, यानी कि ये दूसरा भी करेक्ट हो गया। थर्ड वाला देख लेते हैं।
फाइव का तो टू निकाला है मैंने, इलेवन का भी टू निकाला है, सिक्सटीन का और कर लेते हैं। सिक्सटीन आई होप सारे एग्री कर रहे हो, टू की पावर फोर होता है। और इसके नंबर ऑफ़ डिवाइजर की अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पे डिवाइजर जो हो जाएँगे वो हो जाएँगे फोर प्लस में वन यानी कि फाइव हो जाएँगे। वेल अब नंबर ऑफ़ डिवाइजर यहाँ पे आगे फाइव। अब देखिए यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फाइव है, यानी कि इस केस में ये करेक्ट नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा वन एंड टू ओनली। अगर आपका भी आंसर बी है बिल्कुल ठीक है, बात बनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है। Well the question is the number of factor of 24 360 का चेक कर लेते हैं भाई। 360 के सबसे पहला काम है इसके प्राइम फैक्टर करते हैं। टू से करा 180 आया, फिर टू से करा 90 आया, फिर टू से करेंगे तो यहाँ पे 45 आएगा, फिर टू से तो नहीं जा रहा, थ्री से जा रहा है तो थ्री से करा तो 15 आया, और थ्री से फिर करा तो यहाँ पे आ गया फाइव। डन। और फाइव की पावर यहाँ वन आ रही है तो 360 को आई कैन एक्सप्रेस टू की पावर थ्री बिल्कुल ठीक है, उसके बाद थ्री की पावर टू और फाइव की पावर वन ये लिख सकते हैं। देखिए ये हो जाएगा, जो पावर होती है ना उसमें वन ऐड कर देते हैं, थ्री प्लस वन, ठीक है जी। यहाँ पे भी पावर टू है तो यहाँ पे हो जाएगा टू प्लस में वन, राइट। यहाँ पे वन पावर है तो ये हो जाएगा वन प्लस में वन, तो यहाँ पे आ गया four into three into two, तो ट्वेंटी फोर, तो बात तो ये तो करेक्ट आ रहा है, ठीक है। अच्छा सम ऑफ फैक्टर निकालने का तरीका देखिए, जो सम निकालने का मैं आपको तरीका बता देता हूँ भाई। टू की पावर थ्री है ना, तो इनको आप तो शॉर्टकट ट्रिक है, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू और टू की पावर थ्री, यानी कि थ्री पावर तक इनको एक ब्रैकेट बना लिया। मल्टीप्लाई बाई आप थ्री की पावर टू है ना, तो थ्री की पावर जीरो प्लस में थ्री की पावर वन प्लस में थ्री की पावर टू, इसका दूसरा ब्रैकेट बन गया। फाइव की पावर वन है ना, तो फाइव की पावर जीरो प्लस में फाइव की पावर वन, इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, आंसर आ जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, किसी की पावर जीरो वन होता है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे टू पावर आ गया, यहाँ पे फोर आया, यहाँ पे एट आया, ये पहला ब्रैकेट हमारा रेडी है। फिर देखते हैं, यहाँ पे वन आया और यहाँ पे थ्री आया और यहाँ पे नाइन आया, ये हमारा दूसरा ब्रैकेट रेडी है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे फाइव की पावर जीरो वन होता है और यहाँ पे फाइव आया तो सिक्स आ गया। इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो फिफ्टीन पहले ब्रैकेट से आया और दूसरे ब्रैकेट से थर्टीन आया और तीसरे ब्रैकेट से सिक्स आया। इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो वन वन सेवन जीरो है, वो हमारा मल्टीप्लिकेशन आ रहे हैं। डन। अब बिल्कुल ठीक है, ये भी करेक्ट है, तो इस केस में आंसर हो जाएगा सी वाला, यानी कि both one and two are correct.
बात बनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। कहते हैं what is the remainder when this is divided by twelve. ये कह रहा है क्या रिमाइंडर आएगा व्हेन दिस नंबर, यानी कि 1421, ये मल्टीप्लाई बाई 1423 और मल्टीप्लाई बाई 1425, इसको डिवाइड करना है 12 से। देखिए बहुत सारे मेथड हैं, एक मेथड आपसे शेयर कर रहा हूं। पहले 12 से ना पहले को डिवाइड करते हैं, देखते हैं रिमाइंडर कितना आता है। अब पहले को इसको 12 से डिवाइड करते हैं, 1421 को अगर मैं 12 से डिवाइड करूंगा तो 12 वन जा 12, यहाँ पे बचा 2, फिर मैं करूंगा 12 वन जा 12, यहाँ से बचा 10 और एक जीरो आएगा तो 12 एट जा 96 होते हैं, तो यहाँ से 5 आया रिमाइंडर। ठीक है जी, इसको कट करने पे 5 रिमाइंडर आता है। इसको भी कट कर लेते हैं, तो ये 21 है ना, यहाँ पे अगर कट करोगे तो आपको पता लग जाएगा जो रिमाइंडर जो आएगा ना लास्ट में इसे दो ही ज्यादा तो 7 आएगा, और यहाँ पे कट करते हो तो रिमाइंडर जो आएगा ना इससे भी दो ज्यादा तो 9 आएगा। तो 5 इंटू सेवन इंटू नाइन, इन तीनों को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, यानी कि 35 को मैं अगर 9 से मल्टीप्लाई करता हूँ, नाइन फाइव जब फोर्टी फाइव फोर आया, 27 में 4 जोड़ूंगा तो ये हो जाएगा 315। 315 को मैं डिवाइड कर लेता हूं किससे, 12 से। 12 टू जा ट्वेंटी फोर, यानी कि ये बचा मेरा 7। ट्वेल्व एट जा, ट्वेल्व एट जा ज्यादा हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और यहाँ पे 3 रिमाइंडर आया। अगर ये आपका भी आंसर सी फॉर कैट है ना, बिल्कुल ठीक है। आपको इंडिविजुअली डिवीजन वाला थोड़ा बहुत क्लिक करा होगा, मैंने कैसे करा है। चलिए अगर आपको समझ में आ गया तो नेक्स्ट चलते हैं। तो 11 क्वेश्चन का आंसर हो गया सी। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। वेल, ये शॉर्टकट तरीका और भी कहते हैं what is the remainder after dividing this number. ये जो 37 की पावर 1000 है ना, इस 1000 में हम कैसे डिवाइड करेंगे? 37 को अगर मैं डिवाइड करूंगा 9 से 9 वन जा तो 1 रिमाइंडर आएगा, तो 1 की पावर अगर 1000 रहेगा तो भी रिमाइंडर 1 आए। अब 1 रिमाइंडर आएगा क्योंकि 1 की पावर तो 1001 ही होता है, तो इस केस में आंसर हो जाएगा A four F. Thirteenth question देखते हैं क्या होता है। What is the remainder when this is divided by 7। अब देखो 7 इसको क्या करते हैं, ये यहाँ पे इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ 2 की पावर, ये टोटल है 7 डिजिट ना, तो इसको मैं लिख लेता हूँ 6 डिजिट 2 की पावर एक तरफ लिख लिया और 2 की पावर 1 एक तरफ लिख लिया। हमें 7 से डिवाइड करना है, करेक्ट।
अब इसको टू की पावर थ्री एट होता है ना, और इसी नाइन नाइन है ना, यहाँ पे आ जाएगा थ्री सिक्स टाइम, बिल्कुल ठीक है, यहाँ तक भी मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसको डिवाइड कर दिया मैंने सेवन से। अब ये एट होता है, एट को सेवन से डिवाइड करोगे ना तो ये पूरे का पूरा ब्रैकेट है ना, ये वन आ गया सेवन से करोगे तो। तो ये वन की पावर जो है वो ट्रिपल यानी कि सिक्स टाइम ये लिखा होगा थ्री, और यहाँ पे टू बचेगा और नीचे सेवन है, तो ये तो वन ही हो गया। फाइनली टू बाई सेवन आपका बचा। इसका मतलब अगर आपका रिमाइंडर यहाँ पे टू आ रहा है और आपका भी आंसर टू है तो बिल्कुल ठीक है। थोड़ा बहुत क्लियर हुआ आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहे हैं। कहते हैं what is the remainder when this is divided by eleven. बड़ा अच्छा तरीका है, एक सेकंड में आंसर आ जाएगा। इसको मुझे डिवाइड करना है इलेवन से, तो अगर इलेवन सिक्स अगर आप करते हो तो सिक्सटी सिक्स आता है ना। तो एक काम करते हैं ना कि माइनस वन इसका रिमाइंडर होगा और इसकी पावर है नाइनटी नाइन, करेक्ट, और नीचे इलेवन है। देखो माइनस है तो यहाँ पे आंसर माइनस वन ही आएगा, तो माइनस वन और नीचे इलेवन है तो इलेवन में से माइनस वन कर दोगे, ये ट्रिक के इससे कर रहा हूं मैं, आंसर टेन आया। अगर आपका भी आंसर टेन है ना तो बिल्कुल ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन फिफ्टीन करते हैं, क्या कह रहे हैं, कहते हैं what is the remainder when this number is divided by seven. I think ये सबसे इजी में काउंट होते हैं। आप बोलो सर क्यों इजी कह रहे हो, क्योंकि अगर मैं सेवन से डिवाइड करूंगा तो एट को सेवन से डिवाइड करने पे रिमाइंडर जो है ना वो मेरा आ रहा है वन, तो इसका मतलब ये वन देगा और वन की पावर फोर चार बार है तो वन की कितनी भी पावर हो वन ही आएगा। अगर आपका भी आंसर सी है ना तो बिल्कुल ठीक है। ये ट्रिक सबसे ज्यादा बार competitive exam में पूछी जाती है। सिक्सटीन क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है, what is the remainder. Remainder निकालना है अगेन, ठीक है, इसको ऐसे लिख लेते हैं। अगर मैं इस पूरे नंबर को फोर से डिवाइड करूंगा ना तो वन की पावर फाइव को फोर से करूं, फोर से करूंगा तो वन ही आएगा रिमाइंडर। इसको करूंगा तो आपको पता है कि भाई ये तो होता है थर्टी टू और थर्टी टू को फोर से करूंगा तो जीरो आ गया, ठीक है। यहाँ पे करूंगा तो ये आ जाएगा माइनस वन की पावर फाइव, ठीक है। ये फोर से डिविजिबल है तो रिमाइंडर जीरो आएगा। यहाँ पे फोर वन जा फोर यानी कि फाइव में तो वन की पावर फाइव आएगा। अगर आप नोट करें ये दोनों तो कैंसिल नहीं हो रहे क्या, ये दोनों तो कैंसिल हो रहे, प्लस और माइनस का जीरो आ जाएगा, तो रिमाइंडर इस केस में वन आया। अगर आपको इस मेथड से आपका भी रिमाइंडर वन है तो बिल्कुल ठीक है।
सेवनटीन क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहे हैं। कहता है कि ये इससे डिवाइड करते हैं। देखिए, अगर एक ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है, आपने पढ़ा भी होगा, पिछले वाले क्वेश्चंस में भी मैंने डिस्कस किया था। ए की पावर एन और बी की पावर एन है ना, वो डिविजिबल होगी ए प्लस बी से डिविजिबल होगी, कब होगी? अगर एन ओड नंबर है। ठीक है, ये ट्रिक है। तो आप देखो, यहाँ पे तो एन ओड नंबर है, आपने ध्यान दिया हो तो ओड है ना। तो कहानी क्या है कि ये जो 17 की पावर ट्वेंटी नाइन और 19 की पावर 29 है ना, ये डिविजिबल होगी 17 प्लस में 19 यानी कि 36 हो गया। तो कुल मिला के मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता 36 के, यानी कि 36 के मतलब के कोई भी नंबर है, और ये 36 है, ये टू इंटू एटीन होगा। तो जो नंबर 36 से डिविजिबल है वो 18 से भी होगा और 2 से भी होगा। तो 18 से डिविजिबल का मतलब है रिमाइंडर इस केस में ज़ीरो आएगा। ये हमसे रिमाइंडर पूछा था। एटीन क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है? What is the remainder when three power hundred is divisible by two? Well, ये क्वेश्चन बार बार इस तरह का आ रहा है। अगर मैं टू से डिवाइड करूँगा तो वन आएगा रिमाइंडर, वन की पावर अगर मैं थोड़ी देर के लिए हंड्रेड भी करूँगा तो आंसर वन ही आना चाहिए। तो इस केस में जो रिमाइंडर है ना वो वन होगा, यानी कि बी ऑप्शन होगा। आई होप आप एग्री करोगे। नाइनटीन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। नाइनटीन क्वेश्चन क्या कह रहे हैं? कहते हैं when every even power of odd integer is greater than is divided by eight, what is the remainder? देखो इसने कहते हैं every even power of odd integer. मैं एग्जांपल ले लेता हूँ थ्री। इवन पावर का मतलब थ्री बाई टू भी हो सकता है, थ्री की पावर फोर भी हो सकता है, थ्री की पावर सिक्स भी हो सकता है, ये सफिशिएंट है, राइट। कहते हैं अगर एट से डिवाइड करें, देखिए इसको अगर करा तो ये तो नाइन होता है, ये कितना होता है एटीन होता है, और ये कितना हो जाएगा अगर इसको करूँगा तो सेवन टू नाइन हो जाएगा। कहते हैं एट से अगर मैं इसको एट से डिवाइड करने, आप इसको हिट एंड ट्रायल से ऐसे कर लो ना, एट से डिवाइड करने चला गया तो मैं एट से डिवाइड करूँगा तो ओबियसली इन केस में जो रिमाइंडर है ना वो वन आ रहा है। अगर रिमाइंडर वन आ रहा है तो व्हाट इज द रिमाइंडर, यानी कि हमारा इस केस में आंसर है वो सी होगा। इसको आप लॉन्ग मेथड से भी कर सकते हो, बट मुझे ये शॉर्टकट वाला ठीक लगा। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन है देखिए। कहते हैं what is the remainder when this is divided by six. ये नंबर है ना, इसको सिक्स से डिवाइड करना है, ठीक है, कैसे करना है? वेल ए की पावर एन माइनस बी की पावर एन, ये किससे डिविजिबल होगा? ये ए प्लस बी और ए माइनस बी दोनों से डिविजिबल होना चाहिए, राइट। तो इस 27 की पावर 27 माइनस में 15 की पावर 27, अब ये ए और बी तो 27 माइनस फिफ्टीन है ना, तो 27 को 15 में से माइनस करेंगे तो यहाँ पे 2 आया, ये 12 आ गया, और 27 में ये 15 ऐड करेंगे तो ये हो गया seven plus five two one, और ये 42 आ गया।
वेल, देखिए अगर ये ट्वेल्व से डिविजिबल है, थोड़ी देर के लिए ट्वेल्व से डिविजिबल है, तो हमसे पूछा गया है सिक्स से, तो भैया ऑब्वियसली सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूँ, आप एग्री करोगे सिक्स को I can write six into two, so twelve को I can write six into two, तो हंड्रेड परसेंट सिक्स से डिविजिबल होगा। अगर ये सिक्स से डिविजिबल होगा तो रिमाइंडर जीरो आएगा। बात बनी। चलिए with this our this video is over, thank you very much.